फैशन की दुनिया में बनारस सहित पूरे प्रदेश के युवा और युवतियों में मॉडल बनने की होड़ मची हुई है। ऐसे में ग्लैमर प्रोडक्शन अपने शहर बनारस में फैशन शो का आगाज किया है। यह फैशन शो वाराणसी के सर्वेश्वरी होटल लंका ट्रामा सेंटर में किया गया है, जिसमें विभिन्न जगहों से पार्टिसिपेट करने के लिए मॉडल्स शामिल हुए हैं। चीफ जस्टिस के तौर पर सेलिब्रिटी एरीना डे मुंबई से वाराणसी के लिए आई थी। इस कार्यक्रम में काशी के बड़े व्यापारियों को काशी गौरव सम्मान से नवाजा गया है।
आ, आई हूँ तो अभी अभी कहूँगी बाद में कैसा शो चल रहा है उसके ऊपर, लेकिन आ, बनारस मैंने सुना है। आ, मैं आ, एक बार आ, पहले भी आ चुकी अपने शो के प्रमोशन के लिए, लेकिन आज मैं आई हूँ इवेंट के लिए, तो let's see कैसा होता है।
धर्म अध्यात्म की नगरी काशी कही जाती है। काशी में
आ, ये स्पेसिफिकली काशी के लिए नहीं है, हर जगह पे ये हो रहा है और मैं बहुत आ, दिल से सपोर्ट करती हूँ सारे न्यू टैलेंट को कि वो लोग आ, जो सपने देख के आते हैं, हर डिफरेंट डिफरेंट सिटी से आते हैं, वो सपने पूरी करने चाहिए। और या अगर काशी से भी ऐसा कोई टैलेंट मिल रहा है तो ये definitely I am wishing you very all the best. या तो आ, मुझे आ, अच, मतलब बहुत अच्छी बात है कि अ, इतने अच्छे टाइम पे ये इवेंट हो रहा है और मैं विश करती हूँ ये इवेंट बहुत सक्सेसफुल हो।
आपसे क्या संदेश देना चाहती हैं?
और अ, हाँ, जैसे कि मैंने बोला कि काशी विश्वनाथ जी, बनारस सारे इंटरकनेक्टेड है, तो शो भी अ, हो जाए सक्सेसफुल। अ, अभी वो ज़माना I think गया है कि घर वाले सपोर्ट नहीं करते हैं, अभी वो नहीं रहा है। अभी हर एक छोटे-छोटे सिटी से सब लोग आगे निकल रहे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। जैसे कि मैं भी आई हूँ कोलकाता से, बहुत सारी चीज़ें सोच के आई थी, दिमाग में रख के आई थी। मेरे फैमिली ने बहुत सपोर्ट किया और now I am married और इक्वली मेरे हस्बैंड बहुत सपोर्टिव है। तो अभी वो I think वो टाइम नहीं रहा है कि कोई मॉडल बनना चाहते हैं और सपोर्टिव नहीं है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। वो अपनी अपनी चॉइस है, मैं किसी को सही और गलत नहीं बोलूँगी, अपनी चॉइस है, जो अपने हिसाब से आगे बढ़ना चाहते हैं वो अपनी चॉइस है। आ, मैं पसंद करती हूँ कि आ, ऐसा नहीं है कि आप मॉडल हो या और आप ढक के चलो या खुल के चलो, ऐसी कोई बात नहीं है। सुंदरता अपने अंदर की बात है, inner beauty is a main thing. और मुझे लगता है कि अगर आप अंदर से खूबसूरत हो तो आपको ज़रूरत नहीं है कि आप आ, कम कपड़ों में घूमो। मैं बोलना चाहती हूँ कि सारे यूथ को कि जो सपने आप लोग देख रहे हो, not only modelling, not only acting, जो भी सपने आप लोग देखते हो, आप दिल से देखते हो, तो वो सपने पूरे करने के लिए अपना जान लगा दो।
फैशन की दुनिया में अ, किस तरीके से भविष्य दिखता है?
भविष्य ऑलरेडी बन चुका है और मैं क्या देखूं, बस मैं अपना भविष्य बना लूँ, ये बहुत बड़ी बात है।
मैम देखा जाए तो
काशी गौरव अवार्ड हो रहा है, जैसा कि आप देख रहे हो कि अरीना डे आ चुकी हैं और शो है कि आगे बढ़ चुका है और बहुत सारे बच्चे, टैलेंटेड बच्चों ने अपना परफॉर्मेंस दिखा दिया है। और uh, मैं भी बहुत कंफ्यूज हूँ मैं किसको जिताऊँ किसको नहीं, बट let's see. वैसे तो जो जीता वही सिकंदर। बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि सारे बच्चे ही अपने आप में टैलेंटेड होते हैं, किसी एक को जिताना बहुत ही मुश्किल होता है। बट uh, ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर आप रनर अप आए हो तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। अगर आप रनर अप आए हो, आप थर्ड आए हो, फिफ्थ आए हो, उससे कोई मैटर नहीं करता। अगर आप इसी फील्ड में लगे रहोगे तो आप आगे चल के कुछ ना कुछ ज़रूर नाम कमाओगे। मैं भी अपने प्रीवियस के शोज़ में बहुत बार रनर अप आई हूँ, बहुत बार विनर भी आई हूँ, बट मैंने कभी हार नहीं मानी।
ये अवार्ड शो बहुत ही उम्दा है और दिन प्रतिदिन ये आगे बढ़ रहा है और अच्छे अवार्ड, अच्छे अच्छे इस, इस काशी में बहुत अच्छे प्रतिभागी ऐसे रह गए हैं या इतने अच्छे अच्छे कैंडिडेट्स हैं जो उभर के सामने नहीं आ पा रहे हैं, तो इस ग्लैमर प्रोडक्शन के थ्रू उन लोगों को आगे बढ़ने का मौका मिल रहा है। काशी अवार्ड में कि में काफ़ी अच्छे जो काशी के लिए अच्छा कुछ कर रहे हैं, दुनिया के लिए जो अच्छा कर रहे हैं, उन लोगों को अवार्ड दिया जा रहा है। तो ये इस ग्लैमर प्रोडक्शन के लिए बहुत ही बधाई मैं देना चाहूँ।
जैन मिस मैं जयती जैन, मिस नॉर्थ इंडिया का खिताब जीता था ग्लैमर्स प्रोडक्शन के तरफ से।
क्या कहना चाहेंगे आज अवार्ड शो में आई हैं आप?
आज ये अवार्ड शो बहुत ही अच्छा जा रहा है और आधे प्रोग्राम्स लगभग हो चुके हैं। मैं अभी यहाँ पे जूरी जजमेंट पे हूँ। कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ हो रहा है और बहुत ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट भी निकलेगा इस।
और अभी हम लोग शो कर रहे हैं Mister Miss Missus U P and Uttar Pradesh runway night. और
यहाँ पे किसको मुख्य अतिथि के तौर पे आपने आमंत्रित किया है?
इसमें हमने अरीना डे को बुलाया है और टीवी एक्ट्रेस हैं काफ़ी। और हम लोग ने तीसरा इवेंट कर रहे हैं, अभी शाहिल खान का किया, फिर इसके बाद तीसरा और बड़ा इवेंट कर रहे हैं। ये हमारा आज ग्रैंड फिनाले है। इसमें मिस्टर मिस यूपी बनेंगे, मिस यूपी बनेंगे, उत्तर प्रदेश यूपी बनेंगे। और इसके बाद काशी गौरव अवार्ड है, जो बिजनेसमैन है, काशी के लिए कुछ किया है उन्होंने, तो उनके लिए भी अवार्ड है यहाँ पे। और इसके बाद हम लोग इस शो में जो भी विनर बनेंगे उनको वेब सीरीज़, म्यूज़िक वीडियो, इस, इस तरह मैं आगे ले जाऊँगा अपने प्रोडक्शन के साथ साथ।
अब लगातार इस।
अरे अभी तो बहुत बड़ा इवेंट करने वाले हैं सोनू सूद सर के साथ, आप लोग का सपोर्ट रहा और बनारस का सहयोग रहा, सारी चीज़ और हमारी टीम का रहा, तो मैं बहुत बड़ा इवेंट करूँगा। अभी तक ये तीसरा इवेंट प्रोडक्शन का है जब से हमने लॉन्च किया है, और इसी तरह आप लोग का सपोर्ट सपोर्ट रहा तो कारवास हमारा बढ़ता रहेगा।
और मैं यहाँ पे आज अब फैशन डिज़ाइनर हूँ तो मैं यहाँ पे अपने कलेक्शंस उतार रही हूँ। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हम बनारस में हैं, तो मैंने सारी बनारसी साड़ीज़ का कलेक्शन यहाँ आज रिप्रेजेंट किया है।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें W W W dot news bucket dot in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें।